नमस्कारम सद्गुरू, अगर पिछले जन्मों जैसी कोई चीज है, तो क्या इस जन्म के लोगों के साथ हमारा कोई पुराना संबंध होता है? मैं ये इसले पूछ रहा हूँ क्योंकि मेरी पत्नी ने आपके साथ कारेकरम करने के बाद मुझसे पूछा था, मैंने तुम से शादी कैसे कर ली? तो मैंने तुम से शादी कैसे कर ली? मुझे लगता है कि बहुत से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं। अगर कोई ये सवाल पूछ रहा है, तो आपको खुद को देखना चाहिए, कि आपके साथ क्या चल रहा है, इतने सालों के बाद कोई सोच रहा है, कि मैंने तुम से शादी कैसे कर ली, आपको सच में खुद की और देखना चाहिए, अपने पिछले जन्मों को नहीं, इस जन् तो आप मेंसे कोई भी, अगर कोई सोच रहे है कि मैंने तुम से शादी कैसे कर ली तो पिछले जन्मों के बारे में मत सोचिए आपको ये देखना होगा कि आप इस जन्म को कैसे जी रहे हैं ये बहुत जरूरी है तो मुझे लगता है कि ये सब फिल्मों के कारण है जन्म जन्म है, whatever मेरे खयाल से नई फिल्मों से ये सब जा चुका है आप सत्तर और असी के दशक की फिल्में देखकर बड़े हुए इसलिए आप जन्म जन्म के चक्कर में पड़े हैं देखिए, सबी यंग लोग नई फिल्में देखते हैं वो जन्म जन्म की बातें नहीं करते आज कल वो रिष्टों और उनकी एक्सपारी डेट के बारे में साथी सोच लेते हैं तो आपकी सत्य की खोज को अगर कमर्शल सिनमा रास्ता दिखा रहा हैं तब तो आप मुसीबत को घर बुला रहे हैं तो अगर आप किसी के साथ सर्फ तभी रह सकते हैं जब आपको विश्वास हो कि आप कई जन्मों से साथ रहे हैं तो ये साथ रहने का बहुत बुरा तरीका है है न? मैं तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ कई जन्मों से हूँ ये साथ रहने का बेहुदा तरीका है मैं तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ ही होना चाहता हूँ ये किसी के साथ रहने का एक सुन्दर तरीका है मैं तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि पिछले तीन जन्मों में अपने जीवन में ऐसी भहेंकर चीज़े मत पैदा करें प्लीज तो अगर आप तीन जन्मों से साथ हैं तो इसका मतलब है कि अलग होने का समय आ गया है नहीं लोग हर वक्त मेरे पास इस तरह के सवाल लेकर आते रहते हैं सद्गुरू क्या मैं पिछले जनम में आपके साथ था क्या आपको लगता है कि अगर मैं पिछले जनम में आपसे मिला होता तो मैं फिर कभी दुबार आपके सामने आने चाहूँगा मैं आपको बता रहा हूँ कि जो चीज कल हुई थी उसका अभी कोई मेहतो नहीं है अभी आप उस चीज को मेहतो पून बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो शायद हुई थी आपको पता भी नहीं है जो शायद हुई थी किसी और जनम में ये तो वही बात हुई जैसे अकसर हर कोई अपने स्कूल के दिनों या पढ़ाई के दिनों के बारे में बात करता है अरे वो तो मेरे जीवन के गोल्डन याज थे हम जानते हैं कि आपके गोल्डन याज कैसे थे आप हमेज़ा टेंशन में रहते थे एक्जाम्स के वक्त आपकी हालत खराब रहती थी आपको अपने टीचर से नफरत थी और आप स्कूल जाना ही नहीं चाहते थे अब वो गोल्डन याज लगते हैं क्योंकि अब वो खत्म हो गए च्योंकि अब आपको स्कूल जाने की कोई ज़रूरत नहीं है इसलिए वो गोल्डन है मेरे ख्याल से आप अपनी शादी के बारे में भी ऐसा ही महसूस करेंगे जब अगर आप अपनी शादी के बारे में उसके तूट जाने के बाद ऐसा महसूस करेंगे तो कोई फायदा नहीं है अगर आप शादिशुदा होते वे ऐसा महसूस करें तो बढ़िया होगा है ना रिष्टा तूटने के बाद आप सोचते हैं सब कुछ कितना बढ़िया था लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है अगर आप शादिशुदा होते हुए ऐसा महसूस कर रहे हैं, तो ये बढ़िया है तो अतीत के बारे में सोच कर अपना वक्त बरबाद मत कीजिए मेरी बात मानियें, ये फालतू की यादें आपको अपाहिज बना रही है ये आपको अपने दिमाग को एक खोच का औजार बना कर इस्तिमाल नहीं करने दे रही एक ऐसा औजार जो जिन्दगी के अनेक आयामों को खोल सके अब आप अब आप उन सारी यादों का बोज उठाना चाहते हैं जिसे दूसरे लोग भूल चुके हैं और अगर वही इकलोता तरीका है जिससे आप अपने पती या पतनी के साथ रह सकते हैं तो ये लोगों के साथ रहने का बहुत ही बहुदा तरीका है ऐसा मत कीजिए देखिए अगर आप उस इंसान को महत्तों दे सकें जो भी आपके सामने बैठा है वो अभी जैसा है उसलिए इसलिए नहीं कि वो कहीं और क्या थे आज आज की modern societies की यही तो खासियत है हम आपकी इज़त आपके पिता की वज़े से नहीं करते बलकि आप जो हैं उस वज़े से करते हैं आप कौन हैं इस वज़े से आपकी इज़त होती है यह माइने रखता है है न अरे आप आप किसके बेटे हैं आप किसकी बेटी हैं यह माइने नहीं रखता बदकिस्मती से बहुत से लोग आज भी उसी में जी रहे हैं आप कौन हैं यह माइने रखता है आपने अभी खुद को कैसा बनाया है ये माइने रखता है आपके पिता कौन थे ये माइने नहीं रखता राजा महाराजाओं के दिनों से मौडन जमाने तक का सफर ताय करके हम यही बड़ा बदलाव लाए है हम थोड़े अस्ट व्यस्ट हैं पर ये एक बड़ा कदम है है न है की नहीं ये बहुत ही महतवपून कदम है कि कोई मुझसे नहीं पूछता कि तुमारे पिता कौन है वो सिर्व ये देखते हैं कि मैं कौन हूँ ये बहुत ही बड़ा कदम है है न contractors पर अगर आप यहां 50 साल पहले आये होते या 100 साल पहले तो कोई आपको देखकर ये नहीं पूछता कि आप कौन है वो सिर्व ये पूछते कि आपके पिता कौन है बदलाव आया है, बहुत कुछ बदला है तो ये पूछना कि आप अपने पिछले जनम में क्या थे ये तो ये पूछने से भी बुरा है कि आपके पिता कौन है आप अभी क्या है ये सबसे ज्यादा माइने रखता है आपने अभी अपने जीवन को क्या बनाया यही सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चीज है तो गड़े मुर्दे उखाड़ने में अपना समय और जीवन बरबाद मत कीजिये